दोस्तों, आज आपको हम बताने जा रहे हैं कर्ण के धनुष के बारे में। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो मेरे इस वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करना मत भूलिएगा और साथ ही मेरे इस Channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। दोस्तों, आपको महाभारत के युद्ध के बारे में तो पता ही होगा कि उस युद्ध में कैसे कैसे महान योद्धा थे और उस योद्धाओं में से एक योद्धा था महारथी कर्ण, जिसके पास असीमित ताकत थी और उसके पास अभेद कवच कुंडल थे, जिससे उसे तीनों लोकों में कोई नहीं हरा सकता था। और दोस्तों, कर्ण के पास एक धनुष भी था जिसका नाम था विजय धनुष। कहते हैं कि जब तक वह विजय धनुष उसके हाथ में था, विश्व का कोई भी अस्त्र या शस्त्र उसे छू भी नहीं सकता था। तो आइए दोस्तों, ऐसी क्या खास बात थी उस विजय धनुष में, वो हम आपको बताते हैं। दोस्तों, कर्ण के विजय धनुष का निर्माण स्वयं विश्वकर्मा ने किया था और वह धनुष मंत्रों से अभिमंत्रित था। उस धनुष की प्रत्यंचा को कोई भी अस्त्र या शस्त्र काट नहीं सकते थे। कहते हैं कि भगवान शिव को तारकासुर और उसकी त्रिपुरा नगरी के अंत के लिए विश्वकर्मा ने यह धनुष भगवान शिव को दिया था। भगवान शिव ने इस धनुष की मदद से पाशुपाती अस्त्र छोड़कर तारकासुर का और उसकी त्रिपुरा नगरी का नाश कर दिया था। उसके बाद भगवान शिव ने यह धनुष देवराज इंद्र को दिया था। देवराज इंद्र ने इस धनुष के कारण कई राक्षसों का वध किया था। कहते हैं कि देवराज इंद्र के पास यह धनुष होने के कारण राक्षस बहुत डरते थे और स्वर्ग पर चढ़ाई नहीं करते थे। तत्पश्चात पृथ्वी के ऊपर क्षत्रियों ने उत्पात मचा दिया था। वह अपना असली उद्देश्य भूल गए थे कि उनका जन्म लोगों की रक्षा करना है, नहीं कि निर्दोष लोगों की हत्या करना। इस बीच क्षत्रियों ने भगवान परशुराम के पिता जमदग्नि की हत्या कर दी और पाप बहुत बढ़ गया था। तब भगवान शिव ने देवराज इंद्र से वह धनुष भगवान परशुराम को अर्पित किया। इस धनुष की मदद से भगवान परशुराम ने 21 बार पृथ्वी को क्षत्रिय विहीन कर दिया था। तत्पश्चात कर्ण भगवान परशुराम का प्रिय शिष्य बना था, इसलिए भगवान परशुराम ने यह विजय धनुष कर्ण को अर्पित किया और कहा कि यह धनुष जब तक उसके हाथ में है, दुनिया का कोई भी अस्त्र या शस्त्र उसे छू भी नहीं सकता था। किंतु एक बार जब परशुराम को पता चला कि वह ब्राह्मण है, ऐसा झूठ बोलकर विद्या हासिल की है, तो भगवान परशुराम ने कर्ण को श्राप दिया कि जब वह उसके जीवन का महत्वपूर्ण युद्ध लड़ रहा होगा, तब आखिरी समय वह अपनी सारी विद्या भूल जाएगा।
और एक ब्राह्मण ने भी कर्ण को श्राप दिया था कि उसके रथ का पहिया ज़मीन में घुस जाएगा और तब उसका वध होगा। तब वह ब्राह्मण के श्राप के कारण रथ का पहिया ज़मीन में घुस गया और परशुराम के श्राप के कारण कर्ण विद्या थोड़ी देर के लिए भूल गया। तब कर्ण ने अर्जुन से कहा कि हे अर्जुन, मेरे रथ का पहिया ज़मीन में ठस गया है, इसलिए मैं मेरा धनुष रखकर अभी युद्ध रोक रहा हूँ। तू भी अपना युद्ध रोक ले। लेकिन भगवान कृष्ण जानते थे कि विजय धनुष के साथ कर्ण का वध नामुमकिन था, इसलिए यही समय है कर्ण के वध का। तब भगवान कृष्ण ने अर्जुन से कहा कि कर्ण का वध कर दो और तब कर्ण का वध हो गया। तो दोस्तों, यह खासियत थी विजय धनुष की। तो दोस्तों, अगर आपको मेरा यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक, कमेंट और शेयर करना मत भूलेगा और मेरी इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना दोस्तों।